हेलो फ्यू वाड़सन बोक्सिंग डिया में आप सब कास स्वागत है और मैं हुआ हम रान आज बरे पास बज़ो डिवाइस है यह है रेडमी A2 स्मार्टफोन चीहा दूस्तो एक न्यूली लूंच प्रोडक्ट है रेडमी की दरफ से रेडमी A2 तो आज इस वोडियो में इस स्मार्टफोन के बारे में डीटेल्स में फोन की स्पेसिफिकेशन प्राइस और इसी स्मार्टफोन को अंबोक्सिंग करके और रिवीव रिखेंगे इसी स्मार्टफोन में है 4GB RAM 64GB इंटारेज और एक बजट रेंज में आता है काफी कम प्राइस में बहतरीन फीचर इस व इस वाइड इवाइस में है 5000 मिली एंपियर अर बैटरी एडियल एर केमरा यह सब मेंशन किया गया है एक हुआ ब्लू खला में अबरे पास यह स्मार्टफोन है रेडमी एटू और यह जो रेडमी एटू इस स्मार्टफोन है बहुत ही बड़िया है क्योंकि प्राइस रें इसमेंजिक्टर यहां पर एक अडॉप्टर दिया गएंगा है यहां इसी इडूप्टर के अलवा यहां पर आमें समार्टफोन कूछ इस तरही से बड़िया लुक्स के साथी इसाथ बज़िए बच्छा इक्वा बलू कालाम में जबरदस्ट लुक्स इसी स्मार्टफोन की नजर आ हरा है बैकबोडी की तरब देखा जाए रेड मी का प्यारास अ ब्रांडिंग नीचे की तरफ देखने को मिल रहा है साधी साधी हाब ड्र ess बेड़ारी करने है एक ब्रिटल इसे स्मार्ट czł drug was रड़ एंट है जे से लगा नीचे कॉमेंट सिक्षन पर जुरू बताई है इसी स्मार्टफोन में तीन अलग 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 कलार है जैसे कि मेरे पास एकवा भ्लू इसके लवा क्लासिक ब्लेक और सिया ग्रीन तिनों की कलार काफी जवरतसते हैं और मैं अलग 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 वीडियोज में आप लो इसे दोरों ही लेकिन काफी कुछ डिफरेंस भी है जैसे कि सबसे इंपोर्टेंट पार डिवाइस के प्रसेसर में बहुत ही ज्यादा डिफरेंस है रेडमी एवान में इतना कुछ खास चिपसेट नहीं दिया गया है लेकिन रेडमी एटू जो स्मार्टफोन एक बचट र है तो इसी स्मार्टफोन की जो बेक बोड़ी है पॉली खरबड़ी यानि प्लास्टिक बेक बोड़ी और प्लास्टिक फ्रेम के साथ यह स्मार्टफोन है चलिए डिवाइस के डिस्प्ले के बारे में बात करते है डिवाइस को ओन कर दिया और यहापे सेट अप हो रहा है इसी Redmi A2 smartphone में एक अच्छा quality का display भी provide कर दिया गया है, budget range में सही है अगर मैं Redmi A2 smartphone की display के उपर बात करो तो इसी smartphone में IPS LCD का उप्योग किया गया है 6.52 इंचेस का यहाँ पर watch of notch के साथ एक screen नजर आ रहा है और device में जो resolution है 720 x 1600 pixels के साथ में इसी smartphone में display दिया गया है और HD Plus है, Full HD नहीं है, 269 ppi रेखा गया है, 81.0% skin to body ratio है तो overall देखा जाए, कहीं न कहीं एक अच्छा quality का display भी इसी smartphone में provide कर दिया गया है कलार अगरा काफी बढ़िया देखने को मिल रहा है और 400 nits type का typical brightness है तो अच्छा है खराब नहीं है, display quality अब चलिए बात के लिए इसी smartphone की performance के उपर device में 4GB RAM है, 64GB ROM दिया गया है इसके लब डिवाइस में 2GB RAM and 32GB ROM variant है अगर आपको नीचे वाला variant चाहिए 2GB, 32GB ROM के साथ में खरीच सकते हो डिवाइस में जो chipset दिया गया है, processor मिरेरे की तरफ से है मिरेरे के लिए G36, G35 के उपर जो chipset है मिरेरे के लिए G36 वो दिया गया है, काफ़ी बढ़िया है 12GB RAM fabrication में या कोक्टकर बसर है 2.2GB हर्च क्लोकी स्पीट के साथ में मिरेरे के लिए G35 जैसा ही इसी स्मार्फोन में आपको performance देखने को मिलेगा 4GB RAM, 64GB ROM additional RAM B, 1GB दिया गया है और Android version 12GB 13 तक अपक्रेड हो जाएगा तो देखा जाए performance के मामले में, gaming के मामले में और speed के उपर बात करो, तो ठीक टाक device रहेगा इतना ज्यादा खराब नहीं होगा और इतना ज्यादा अच्छा भी नहीं रहेगा ठीक टाक performance देदेगा, budget range में सही है इसके लब डिवाइस की camera, specifications के उपर बात करो, device में dual-air camera है 8 Megapixel का primary camera दिया गया है, 5 Megapixel का selfie camera इसी smartphone में दिया गया है और जो primary camera है 8 Megapixel और 5 Megapixel का selfie camera यह रहा दुस्तों कुछ camera sample जो मैंने इसी smartphone के साथ यहाँ पर click किया है काफी अच्छा हसा result है, budget range में सही है, काफी low budget में यह smartphone आता है उस range के इसाप से देखा जाए, 8 Megapixel rear camera और यहाँ पर 5 Megapixel का selfie camera के जो performance या output है वो काफी अच्छा यहाँ पर देखने को मिल रहा है और चलिए दुस्तों फिलाल बात के लिए इसी smartphone की battery performance के उपर इसी smartphone में हमें यहाँ यहाँ पर 5000 मिली एंपेर का battery दिया गया है साथ में यहाँ पर 10 watt charging देखने को मिल जाता है इतना ज्यादा fast support नहीं है 10 watt charger and 10 watt charging support दिया गया है और इसी smartphone के अगर security के उपर बात करूँ fingerpin scanner device में नहीं है सिर्फ face unlock से इसी smartphone को अपन लोग कर पाऊगे लेकिन face unlock आप use मत कीजिएगा इतना ज्यादा secure नहीं हो आता आप सिर्फ fingerpin तो नहीं है तो यहाँ पर pin pattern का आप इस्तेमाल कर सकते हो आप चलिए दूस्तों फिलाल बात कर लेदे इसी smartphone की price के बारे में इसमें दो variant है इसके जो base variant है 2GB RAM and 32GB ROM के साथ में आता है जिसका इंडियन मार्केट में price रखागा है 6,299 पेसी अन्योल मॉस्ट 6,300 का device है और इसी smartphone की 4GB RAM 64GB ROM variant का price है 7,999 पेसी अन्योल मॉस्ट 8,000 का device है तो दो अलग-अलग variant में यह device मार्केट में अवालेवल है 2GB, 3GB, 4GB, 64GB तो price range के हिसाब से specifications के हिसाब से देखा जाए तो definitely 6,300 के device के हिसाब से 8,000 के device के हिसाब से एक काफी एच्च़ डिवाइस या budget range में एक value for money product आपको Redmi के दरफ से मिलता है Redmi A2 जो काफी कम budget में इस तरीकी के features देखने को मिल जाता है जैसे के device के look से design काफी एच्चा है fingerprint scanner missing है मेरे खासा device में fingerprint scanner होना चाहिए था अगर मैं 4GB variant के उपर बात करो क्योंकि 8,000 के device के हिसाब से fingerprint scanner कम से कम आना चाहिए था इसी smartphone में लेकिन device के जो overall विलको already design है वो काफी एच्चा है डिवाइस में IPS से सुड़ी दिया गया है 6.72 इंचेस का इसके लबा डिवाइस में हमें मिडियरे के लिए G306 जैसा एक powerful chipset भी मिल जाता है 8,000 में काफी बढ़िया है डिवाइस में dual ear camera right megamixel and 5 megamixel का selfie camera इसी smartphone में है 5,000 mAh बेटरी है और डिवाइस की price range के हिसाब से एक बड़िया डिवाइस में कहूँगा आपको कैसा लगा price range के हिसाब से Redmi A2 नीचे comment section पे जरूब बताई है तो यहीता दुस्तों Redmi A2 smartphone जो एक newly launched product इंडियान market में launch हुआ है मैंने इसी Redmi A2 smartphone के unboxing करके इसी smartphone के बारे में details में आप लोगे साथ share किया है आपको यह Redmi A2 smartphone कैसा लगा नीचे comment section पे जरूब बताई है आप अपने opinion आपका जो review है वो नीचे comment section पे जरूब बताई है और अगर आपको यह video तोड़ा सा भी पिसंद आए तो थोड़ा से आपका support और हमारा मेहनत चाहिए तो मैं मेहनत कुरूँगा आप थोड़ा से support कीजिए नीचे दिये गए white button को click करके चैनल को subscribe कर दीजिए ऐसे ही unboxing and review videos और content देखने के लिए नीचे दिये गए white button को click करके उसका बाद bell notification को on करके रखेंगा ताकि हर एक वीडियो के notification सबसे पहले आप तक पोचे तो यह ही था दोस्तों आज के वीडियो में तो आज के वीडियो के लिए इस तना ही guys बाई टेक क्यार and जाए हिंद